काफ़ी टाइम से इस एनिमे सीरीज को देख रहा था, कभी टाइम मुझे मिलता कभी नहीं मिलता, इस वजह से मुझे इस एनिमे सीरीज को कंप्लीट करने में काफ़ी ज़्यादा टाइम लग गया। नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाला हूँ great teacher Onizuka. ये एक एनिमे सीरीज है, ये 1999 में आई थी। टोटल इसके अंदर 43 एपिसोड है और जिन लोगों को ऐसी एनिमे बिल्कुल हटके एनिमे देखने का मन कर रहा हो तो मैं उसको यही कहूंगा कि एक बार ये वाली एनिमे जरूर देखना, बहुत अच्छा एक अलग सा एक्सपीरियंस आप लोगों को मिल जाएगा। थोड़ा सा इस एनिमे सीरीज की कहानी के बारे में बात कर लेते हैं। एक 22 साल का एक लड़का होता है जिसका नाम होता है Onizuka. एक ये अपने टाइम में, अपने मतलब कि टीनेजर टाइम में एक बाइक गैंग का एक मेंबर हुआ करता था और अब 22 साल का हो गया है। अब इसको एक टीचर बनना है और वो भी ऐसा छोटा मोटा टीचर नहीं, पूरे Japan का सबसे बड़ा टीचर, सबसे बड़ा का मतलब सबसे महान टीचर बनना चाहता है। हालांकि इसको आता जाता कुछ भी नहीं है, बट इसके पास कॉन्फिडेंस की भाई साहब बिल्कुल भी कमी नहीं है। ये इसने एक बार जो चीज ठान ली वो इसने करनी ही करनी है। और Onizuka की सबसे खास बात क्या कहूं, सबसे बड़ी स्ट्रेंथ इसकी यही है कि ये कभी भी कोई पीछे नहीं हटता, कभी भी गिव अप नहीं करता। इसने जो चीज एक बार कर ली कि भाई हाँ मुझे ये करना ही करना है, तो उसके लिए इसके रास्ते में कुछ भी आ जाए ये उस चीज को पार करके ही रहेगा। तो Onizuka को एक private school के अंदर एक टीचर की जॉब मिलती है और उसे ऐसी क्लास दी जाती है जो पूरे स्कूल के अंदर बदनाम है टीचर्स को तंग करने के लिए। वैसे मुझे तंग के अलावा एक ऐसा वर्ड यूज करना चाहिए, ऐसे कह सकते हैं कि वाट लगाने में। बट भाई अपना Onizuka छोटी मोटी चीज थोड़ा है, ये तो पूरा का पूरा हरामी इंसान है, इससे पंगे लेना भाई साहब इस क्लास को बहुत भारी पड़ता है। अब ये धीरे धीरे इंसान अपना ट्रस्ट क्रिएट करता है इस क्लास के अंदर और हर एक बच्चे की प्रॉब्लम सॉल्व करता है। देखो ये इतना कोई आसान नहीं होता कि बच्चों की प्रॉब्लम सॉल्व कर सके, लेकिन Onizuka ने बहुत समझदारी से उनके comfort zone में जाके, बच्चों के कंफर्ट जोन में जाकर देखे, जैसे कि बच्चे जो है अपने माँ बाप से परेशान हैं या अपने दोस्तों से या अपनी ही लाइफ से बहुत ज्यादा वो उलझे हुए हैं, तो उनके कंफर्ट जोन में जाके ये इंसान उनकी प्रॉब्लम सॉल्व करता है और उनका Trust अपने ऊपर मतलब बनाता है।
Get down to what's really important. We're gonna make bottle rockets, kiddies. You think this is fun? Yeah, I happen to think it's a lot of fun. Now let's do it. Well, it's definitely better than Onizuka's regular class.
भले ही इस इंसान को कुछ भी सुनना पड़े, कुछ भी सहन करना पड़े, लेकिन अपने स्कूल के बच्चों से बढ़कर इसके लिए कुछ भी नहीं है। मतलब अपने स्कूल के बच्चों के लिए क्या, ये जो बच्चे हैं जिनको ये पढ़ा रहा है या फिर और भी कोई स्कूल के कुछ एक ऐसे वाक्य होते हैं इसके अंदर कि भी दूसरे स्कूल के एक लड़की होती है, उसको बचाने तक के लिए इंसान अपनी जान तक की बाजी लगा लेता है। मतलब इसको कुछ भी हो रहा हो इसे कोई फर्क नहीं पड़ता, ये सिर्फ वो चाहता है कि जो बच्चे हैं वो सुरक्षित रहें। एक मिनट, क्या मैं स्पॉइलर देने की कोशिश कर रहा हूं? I think मैंने जितना आप लोगों को बताया है उसमें मैंने कोई ऐसा सीन आप लोगों के साथ डिस्कस नहीं किया। क्या किया है क्या? नहीं, मेरे हिसाब से नहीं किया, तो मैंने कोई स्पॉइलर नहीं दिया है। अब देखने वाली बात यह होती है कि ये जब स्कूल में जाता है तो कैसे कैसी प्रॉब्लम इसके सामने आती है और उन प्रॉब्लम से निकलने के लिए ये इंसान कैसे कैसे तरीके निकालता है और बच्चों को कैसे इंस्पायर करता है पढ़ने के लिए, या उनमें पढ़ाई की रुचि कैसे जगाता है, या फिर अलग अलग एक्टिविटीज के अंदर उनका वो ध्यान कैसे लेके जाता है। कसम से बहुत सारी चीजें आपको बहुत ज्यादा वैरायटी इस एनिमे सीरीज के अंदर देखने को मिलेगी। अब मैं ज्यादा तो डिटेल में दे नहीं सकता, अगर आपको ज्यादा ही जानना है तो आपको ये सीरीज देखनी पड़ेगी। अब मुझे बहुत ज्यादा पसंद आया Onizuka का जो बिहेवियर है बच्चों को पढ़ाने का। मतलब ये बच्चों को पढ़ाता तो कुछ नहीं है, लेकिन उनको ये सिखाता है कि पढ़ा कैसे जाता है। दूसरे नंबर पर मुझे चीज पसंद आई Onizuka का हरामीपन। मतलब हरामीपन ऐसे ये इंसान, इसकी जो सोच है, जो स्कूल में जाने की सोच है, स्टार्टिंग के ही एपिसोड के एक दो एपिसोड में आपको देखने को मिलेगा, इसकी इतनी खराब, इतनी घटिया सोच है, ये क्या सोच के स्कूल के अंदर जाता है। और उसके बाद इतना डेस्परेट है ये जीएफ बनाने के लिए, बहुत ज्यादा हरामी है। ऐसे कुछ ऐसे समझो कि ये दिल का तो बहुत अच्छा है, लेकिन हरकतों से एक नंबर का कमीना इंसान है। हाँ, ये सारी चीजें जो है इस एनिमे को इंटरेस्टिंग और एंटरटेनिंग बनाने के लिए डाली गई, और मैं कह सकता हूं कि इसने ये सब जो चीजें इसमें डाली गई हैं, जो हरामीपन है Onizuka का, वो कसम से इस सीरीज का एंटरटेनिंग लेवल और ज्यादा बढ़ा देता है। अगर इस सीरीज के एनिमेशन की बात करूं तो यार देखो, एनिमेशन बहुत ज्यादा कमाल का लगा। जो इसके अंदर एनिमेशन के मतलब जो एनिमे कैरेक्टर हैं उनके एक्सप्रेशन जो इन्होंने दिए हैं यार, वो इतने एक्सट्रीम लेवल के थे, लगेगा नहीं कि 1999 की जो सीरीज है, बहुत अच्छी एक चीज मुझे काफी अच्छा लगा ये जो एनिमेशन देखकर। और जो हम एनिमे देखते हैं उसकी स्पेशल मतलब खास बात एक तरीके से ये समझ लो कि काफी पुरानी हो भले ही, बट फिर भी हमें कोई फर्क नहीं पड़ता, हम उस चीज को एंजॉय करते हैं। कहानी बहुत अच्छी है इस एनिमे सीरीज की। और जैसे कि मैं हमेशा कहता हूं कि जो एनिमे मूवी एनिमे सीरीज होती है उनके बारे में जो भी उसमें एनिमे कैरेक्टर होते हैं उनकी बैक स्टोरी दिखाकर हमें उनसे इतने अच्छे से कनेक्ट कर दिया जाता है कि हम उसको अच्छे से समझ पाते हैं कि हाँ इसके साथ क्या हुआ था, फिर उसकी जो एक्सपीरियंस जो मतलब वो फील कर रहा है उसको हम एक्सपीरियंस कर पाते हैं। मेरा सच्चे में यार बहुत ज्यादा मन कर रहा है मैं आप लोगों के साथ कोई एपिसोड शायद डिस्कस करूं। फॉर एग्जाम्पल की जो इसके शुरुआती शायद तीसरा एपिसोड था या फोर्थ एपिसोड था, I don't know कौन सा था, मतलब वो जरूर था। मैं थोड़ा सा बताऊं तो जिसमें Onizuka जब जाता है तो इसी जो क्लास की जिसमें सबसे पहले इसको जो क्लास मिलती है, ये जो बच्चे हैं वो इसकी फोटो इसका चेहरा लेकर एक ऐसे इंसान के साथ लगा देते हैं जो पूरा न्यूड है, और वाइस प्रिंसिपल भी उसके साथ खड़ा कर देते हैं। मतलब उसके बाद और ये पूरे के पूरे एंट्रेंस गेट के ऊपर इसकी फोटो लगाते हैं और ये देख के पूरी जनता वहां के मतलब स्टूडेंट्स पागल हो जाते हैं, यार ये इंसान क्या है, इतनी तरीके से इसकी बेइज्जती करते हैं, लेकिन ये फिर भी मतलब वहां पे डटा रहता है, ये भागता नहीं है अपने, मतलब इसने वो चीजें फील की हुई हैं। और इसने कभी कभी मतलब आप देखोगे तो इस, जो Onizuka का जो कैरेक्टर है वो बस चाहता है कि बच्चों को सही ढंग से उनको शिक्षा मिले, कोई अच्छी चीजें उनको सिखाई जाए। बहुत एक मतलब एक ऐसी एनिमे के साथ जिसमें हंसी मजाक भी है और उसके साथ एक अच्छा मैसेज भी आपको कन्वे किया गया है। अब देखो यार इसके 43 एपिसोड हैं, हर एक एपिसोड में आपको एक अलग एक्सपीरियंस देखने को मिलेगा, अलग-अलग बच्चों की स्टोरीज, मतलब ऐसा नहीं कि 43 एपिसोड्स में अलग-अलग स्टोरी है, काफी बच्चों की जो है मतलब उसमें कुछ एक एपिसोड्स ले लेते हैं एक स्टोरी को कर, मतलब कंप्लीट होने में कि एक बच्चे की प्रॉब्लम ये थी उसको मतलब उसको दूर करने में Onizuka कैसे हेल्प करता है, तो काफी सारे बच्चों की प्रॉब्लम्स आपको इसमें देखने को मिलेगी। इवन Onizuka के अपने जो कलीग हैं वो इससे जलने लग जाते हैं कि भाई ये इंसान आ गया है, बच्चों का पसंदीदा बन बनता जा रहा है तो इसको कैसे हटाएं, तो उससे भी ये निपटता है। और सच में ये इंसान जब सीरियस होता है और जो इसके पीछे जो बैकग्राउंड साउंड लगाया जाता है ना वो यार कमाल का होता है, बहुत अच्छा लगता है कि मेरा पर्सनली एक्सपीरियंस काफी अच्छा रहा। मैं काफी टाइम से एक एनिमे सीरीज ऐसी ढूंढ रहा था जिसमें यार रोना धोना ना हो, मैं उसमें रोऊं ना, या फिर कोई ऐसी पावर वाली ना हो, मतलब जिसमें सुपर नेचुरल पावर हो या साउंड, मतलब हटके चाहता था एकदम बिल्कुल सिंपल सी एक अच्छी स्टोरी जिसके अंदर हमें लॉजिक, हम उसके साथ थोड़ा सा रिलेट कर पाए और इसके साथ हम रिलेट कर पाते हैं एक्चुअल में चीजों को। और ये जो Onizuka है इतनी पागल पागल हरकतें करते हैं, मेरे को अभी भी हंसी आ रही है। मैं सच में, मेरा मन तो कर रहा है आप लोगों के साथ एक दो और सीन जो डिस्कस करूं, बट मुझे कंट्रोल करना पड़ेगा और वीडियो यहीं रोकनी पड़ेगी क्योंकि यार मैं आपका इंटरेस्ट खराब नहीं करना चाहता। सच में काफी ज्यादा एक अच्छी एनिमे सीरीज है, आपको मैं जरूर रिकमेंडेड करूंगा, ये जाकर जरूर देखना। और इसमें एडल्ट सीन की बात करूं तो नहीं है, मतलब उसे एडल्ट सीन कहेंगे, मतलब नहीं नहीं उसे कह सकते हैं, नहीं, नहीं क्या थोड़ा बहुत है भी और नहीं भी, मतलब नहीं है, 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 मतलब है थोड़ा सा। मेरी तरफ से इस एनिमे सीरीज को मैं देना चाहूंगा 9 आउट ऑफ 10 स्टार। अगर किसी ने एनिमे सीरीज देख रखी है तो प्लीज कमेंट करके मुझे बताना कि आप लोगों को ये एनिमे सीरीज कैसी लगी। अगर जिन्होंने नहीं देखी तो यार प्लीज जाकर इस एनिमे सीरीज को देखना। इंग्लिश में डब मिल जाएगी और कहाँ से मिलेगी आपको ढूंढना पड़ेगा, कोई लीगल सोर्स नहीं है। मैं फिर से कह रहा हूँ यार, क्या करूँ, दिल को मतलब तसल्ली देने के लिए कुछ चीज़ें हमें करनी पड़ती हैं। कोई ना कोई ना आने वाले टाइम में आएंगी चीज़ें, सुधरेगा भारत, मतलब भारत तो सुधरा ही हुआ है, मतलब भारत में जो एनिमे का जो ये हमारे सामने इमेज है वो सुधरेगी। बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।
先を照らすネオン。